हरिओम दर्शकों सूर्य ग्रहण 2024 अमावस्या पर लगने जा रहा है साल का पहला सूर्य ग्रहण। कब से लगेगा सूतक काल, जाने कहां कहां दिखाई देगा सूर्य ग्रहण। सूर्य ग्रहण से संबंधित सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। साथ ही यदि आप भी सूर्यदेव को प्रकाश का देवता मानते हैं तो कमेंट में जय सूर्यदेवाय नमः अवश्य लिखें। दर्शकों, आपको बता दें कि चैत्र अमावस्या को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगने वाला है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार सूर्य ग्रहण राहु और केतु के कारण लगता है और यह हमेशा अमावस्या के दिन ही होता है। राहु और केतु सूर्य का ग्रास करने के लिए आते हैं, इस वजह से सूर्य ग्रहण लगता है। इसके पीछे का कारण सागर मंथन से प्राप्त अमृत के पान से जुड़ा है। आपको पता होना चाहिए कि सूर्य देव प्रत्यक्ष देव हैं और उन पर जब ग्रहण लगता है तो उसका सूतक काल 12 घंटे पहले ही प्रारंभ हो जाता है। ऐसे में सूर्य ग्रहण के सूतक काल में सभी मांगलिक कार्य बंद हो जाते हैं। आपको बता दें कि साल का पहला सूर्य ग्रहण कब लगेगा। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार साल 2024 का पहला सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल दिन सोमवार को चैत्र अमावस्या तिथि को लगेगा। इस साल चैत्र अमावस्या की तिथि 8 अप्रैल को तीन बजकर इक्कीस सुबह से प्रारंभ होगी और रात ग्यारह बजकर पचास मिनट पर समाप्त होगी। इसके अगले दिन से चैत्र नवरात्रि का प्रारंभ है। 8 अप्रैल को लगने वाला साल का पहला सूर्य ग्रहण नौ बजकर बारह पी एम से प्रारंभ होगा और वह देर रात एक बजकर पच्चीस ए एम पर समाप्त होगा। ग्रहण के 12 घंटे पहले ही सूतक काल प्रारंभ होगा और ग्रहण के समापन के साथ ही उसका भी अंत हो जाएगा। भारत में नहीं दिखाई देगा सूर्य ग्रहण, इसलिए नहीं लगेगा भारत में सूतक। कहां कहां दिखेगा साल का पहला सूर्य ग्रहण? साल का पहला सूर्य ग्रहण अमेरिका में पूर्ण रूप से दिखाई देगा। अमेरिका के 13 राज्यों में यह सूर्य ग्रहण देखा जा सकेगा। उसके अलावा कनाडा और मैक्सिको में भी सूर्य ग्रहण दिखाई देगा। यह सूर्य ग्रहण दक्षिण पश्चिमी यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, पश्चिम एशिया, दक्षिणी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव, इंग्लैंड के उत्तर पश्चिम क्षेत्र और आयरलैंड में देखा जा सकेगा।